तो यहां पर मेली हो फ्रेस ऐलोवेरा आप चाहओ तो डबा वाला भी यूज़ कर सकते हैं कोई प्रब्लम नहीं है पर हाँ आप यूज़ करने से पहले आप उसे वास जरूर कर ले हैं अब में से इस तरीके से काट लोंगी और हमें चाहिए उसके अंदर वाला पाट इस तरीके से मैं निकाल लोंगी वाइट वाला पार्ट हमें यहीं यूज़ करना है एलोवेरा में विटामिन्स और मिनेरल्स का भड़पूर खाजाना ही पाया जाता है जो कि हमारी स्कीन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और यह हमारी स्कीन को टाइट भी रखता ह सबको खतम करता है आप इसे डेली यूज़ करें नहाने साधा गंटा पहले आप इसे यूज़ कर सकते हो आरा हमसे कोई प्रॉब्म नहीं है ग्रीन वाला पार्ट आप इसे निकाल ले इस तरही के से उसके बाद मैं यहां पर एट करने वाली हूं थोड़ी सी चर्मरिक थोड़ी से टर्मरिक एड़ करूंगी टर्मरिक में एंटि बायोटिक प्रोपर्टीज पाई जाती है जो कि हमारे इसके के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा है तो चलिए अब एपलाई करके बताती हूं तो चलिए संवल्ड़ी से लिए टर्मरिक एड़िक प्रोपर्टीज प्रूब एपलाई कर्वाण कर्वाज एपलाई कर्वाण कर्वाण तो गाइस मैंने वास्ट कर लिए देखिए और एक तब नॉर्मल वाटर से वास्ट करना है और लगाने के बाद इसमी बहुत सॉफ्ट हो जाती है पुझे मत आप एक वार ट्राय जरूर करिएगा तो चलिए चलती हुने बाइक